रोज़ रोज़ की सब्ज़ी से परेशान कि क्या बनाएँ और क्या ना बनाएँ, क्या बच्चों को पसंद आएगा और कई बार क्या होता है कि घर में सब्ज़ी भी नहीं होती है। तो फ्रेंड, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सोया बड़ी की सब्ज़ी की रेसिपी। जब आपके घर में कोई सब्ज़ी ना हो और बच्चे घी या तोरी तो वैसे भी खाते ही नहीं है, उन्हें पसंद होता नहीं है, तो आप ये सब्ज़ी एक बार बना के ट्राई ज़रूर कीजिएगा। एकदम अलग तरीके से बनाएंगे जिसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होगा। हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मैंने यहाँ पे एक कटोरी सोया बड़ी ली थी जिसे कि मैंने गर्म पानी में डाल दिया और उसके बाद पाँच मिनट के लिए सोया बड़ी को गर्म पानी में भिगोने के लिए छोड़ दिया। इससे क्या होगा कि जो सोया बड़ी है ना एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। और पाँच मिनट बाद क्या करना है, सोया बड़ी को एक बर्तन में निकाल लेंगे। फ्रेंड, आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो यहाँ पे मैंने सोया बड़ी को एक बर्तन में निकाल लिया था और उसके बाद क्या करना है, सोया बड़ी को ठंडा करने के लिए रख देंगे। और यहाँ पे मैंने एक मिक्सी जार ली थी। मिक्सी जार में मैंने दो मीडियम साइज़ प्याज काटे हैं, साथ में मैंने कुछ लहसुन की कलियाँ ली। उसके बाद क्या करा, इन्हें यहाँ पे ग्राइंड कर लिया। तो सेम इसी मिक्सी जार में मैं यहाँ पे ले रही हूँ टमाटर। तो मैं यहाँ पे दो टमाटर ले रही हूँ। टमाटर को भी यहाँ पे रफली काट लेंगे और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक हरी मिर्च डाला है और उसके साथ यहाँ पे कर लेना है ग्राइंड। तो इसे एक तरफ रखते हैं और दूसरी तरफ यहाँ पे जो सोयाबीन है ना ये ठंडे हो चुके थे। यहाँ पे मैं थोड़े सोयाबीन हाथ में ले लूँगी और उसके बाद सोयाबीन को ना इस तरीके से हाथ से निचोड़ लेंगे, क्योंकि हमने सोयाबीन को पानी में भिगोया था तो सोयाबीन में जो है काफ़ी पानी होता है, तो इसलिए इसका जो सारा पानी है वो अच्छे से निचोड़ ले और जो निचोड़ा हुआ पानी है इसे फेंक देंगे। और सोयाबीन में मैंने यहाँ पे आधी चम्मच डाला है लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच मैंने डाला है यहाँ पे हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ धनिया पाउडर और नमक डाल रही हूँ मैं यहाँ पे आधी चम्मच और आधी चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ गरम मसाला। साथ में ही मैं यहाँ पे चार चम्मच डाल रही हूँ दही। दही यहाँ पे ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। अगर आपके पास टमाटर ना हो ना तो आप टमाटर को स्किप कर सकते हैं, क्योंकि भाई टमाटर के भाव जो है आजकल बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं। अगर ना हो तो चलेगा, तो उसकी जगह पे आप यहाँ पे दही का इस्तेमाल ज़रूर करें। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया तो इसे एक तरफ रखते हैं। और मैंने यहाँ पे गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में मैंने डाला है तेल और तेल में मैंने यहाँ पे एक चम्मच जीरा डाला, एक तेज पत्ता, दो काली मिर्च और एक लौंग डाला है। इन सभी खड़े मसालों को 10 सेकंड के लिए पका लेंगे। और उसके बाद क्या करना है, जो हमने प्याज ग्राइंड करके रखा हुआ था इसे कढ़ाई में डाल देंगे। और उसके बाद क्या करना है, करछी से प्याज को यहाँ पे भून लेना है और गैस का जो फ्लेम है उसे रखना है मीडियम टू लो पे। इसलिए यहाँ पे करछी को चलाते रहे ताकि जो प्याज है वो जले ना। तो प्याज यहाँ पे जले ना तो इसके लिए क्या करा मैंने यहाँ पे दो चम्मच पानी डाल दिया है। इससे क्या होगा कि जो प्याज है वो कढ़ाई पे चिपकेगा नहीं। यहाँ पे प्याज भुन चुका है तो भुने हुए प्याज के ऊपर मैं डाल रही हूँ यहाँ पे एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। उसके बाद क्या करना है, प्याज के साथ इन मसालों को 10 से 20 सेकंड के लिए भून लेंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और उसके बाद जो टमाटर हमने ग्राइंड करके हुए थे इसे भी डाल देंगे और नमक यहाँ पे डाल देना है टेस्ट के अकॉर्डिंग। ध्यान रहे कि हमने सोयाबड़ी में भी पहले नमक डाला था, तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे नमक डालें। नमक डालने से क्या होगा कि जो टमाटर है ना ये जल्दी ही सॉफ्ट हो जाएंगे, पक जाएंगे। और मैंने फिर से यहाँ पे एक चम्मच पानी डाला है ताकि मसाला हमारा जले ना। यहाँ पे प्याज टमाटर को अच्छी तरीके से भूनना है। उसके लिए क्या करूँगी मैं यहाँ पे तीन से चार मिनट के लिए ढक के यहाँ पे टमाटर को भून लूँगी और तीन से चार मिनट बाद ढक्कन हटाऊँगी। तो यहाँ पे जो हमारा मसाला है ना वो पक चुका है। तो एक बार यहाँ पे मसालों को करछी से चला लेंगे ताकि मसाले जले ना। और यहाँ पे मैंने ना एक मीडियम साइज़ लिया था आलू, जिसे मैंने यहाँ पे बड़े-बड़े पीस में काट रखा है। आलू डालना soyabadi ki sabji में ऑप्शनल है, लेकिन आलू soyabadi का ना कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है खाने में। तो क्या करा मैंने यहाँ पे आलू को ना थोड़ा सा भून लिया मसालों के साथ और उसके बाद मैंने यहाँ पे आधी कटोरी पानी डाला है। इससे क्या होगा कि आलू जो है जल्दी पक जाएंगे। तो इसके लिए तीन से चार मिनट के लिए आलू को यहाँ पे ढक के पका लेंगे और तीन से चार मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मसाला है वो और अच्छी तरीके से भून चुका है और यहाँ पे जो आलू है ना हमारे एट्टी परसेंट पक चुका है। तो सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद क्या करना है, जो हमने soyabadi मिक्स करके रखी हुई थी ना, इसे जो है कढ़ाई में डाल देंगे और उसके बाद soyabadi को मसालों के साथ यहाँ पे भून लेंगे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे। और जब तीन से चार मिनट हो जाए तो दो मिनट के लिए ना यहाँ पे इन्हें ढक के पका लेंगे। इससे क्या होगा कि जो soyabadi है ना मसालों के साथ और ज़्यादा अच्छी तरीके से पक जाएगी, जिससे कि खाने का जो टेस्ट है ना वो और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो यहाँ पे जो तेज़ पत्ता था ना वो मैंने निकाल दिया है, क्योंकि खाते टाइम तेज़ पत्ता ना आए तो इसलिए मैंने यहाँ पे तेज़ पत्ता हटा दिया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे ग्रेवी के लिए पानी डाला है एक कटोरी के करीब, और साथ में ही मैंने यहाँ पे एक चम्मच डाला है कसूरी मेथी। सभी को ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पे सब्जी को तीन से चार मिनट के लिए ढक के पका लूँगी मीडियम टू लो फ्लेम पे। तीन से चार मिनट बाद यहाँ पे ढक्कन हटाएंगे और फिर से यहाँ पे सब्जी को ग्रेवी के साथ एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे जो है ना हमारी सब्जी बन के तैयार हो चुकी है। आलू पका है या नहीं पका है आप इसे चेक कर सकते हैं। तो आप या तो हाथ से इसे दबा के चेक कर सकते हैं या तो फिर आप चम्मच से इस तरीके से चेक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं आलू एकदम अच्छी तरीके से पक गया है और सब्जी भी हमारी अच्छे से पक चुकी है। यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अगर आपके पास हरा धनिया है तो ऊपर से आप थोड़ा सा हरा धनिया डाल के ग्रेवी के साथ मिक्स कर सकते हैं। और आप इस सब्जी को रोटी, पराठा, चावल के साथ आप खा सकते हैं। सिंपल सी सब्जी है लेकिन टेस्ट एकदम लाजवाब है। एंड आपके घर में जब भी कोई सब्जी ना हो या बच्चे मुंह बनाते हैं सब्जी खाने के लिए तो आप एक बार इस सब्जी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी आज की वीडियो ज़रा सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए फ्रेंड बाय बाय, फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ।